सिर्फ एक खाली मिठाई के डब्बे से बनाए दानेदार खिला खिला रसीला बूंदी के लड्डू। त्योहार स्पेशल में आप सभी के लिए आपकी शशि लेके आई है रसीले बूंदी के लड्डू, वो भी बिना किसी झारे के। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। हेलो गाइस, आप सभी का Shashi's Tadka Kitchen में मैं शशि बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं।
कोई कटोरी
या कप सेट कर लीजिए और उसी से हमें सभी चीज़ें बराबर मात्रा में नाप करके लेनी है। तो यहाँ पर एक कटोरी मैंने सेट कर लिया है और इसी कटोरी से मैं डेढ़ कटोरी ले लूँगी बेसन। बेसन बिल्कुल बारीक वाला पिसा हुआ होना चाहिए। तो डेढ़ कटोरी मैंने यहाँ बेसन ले लिया है। कप से अगर नापे तो ये डेढ़ कप के जितना ही बेसन है। तो अब इसमें उतना ही पानी भी लगेगा, यानी जितना बेसन उतना ही पानी लगेगा। तो उसी कटोरी से मैं डेढ़ कटोरी भर करके पानी ले लूँगी। तो एक कटोरी यहाँ पर ले लिया है और थोड़ा-थोड़ा करके डालना है, एक साथ नहीं डालना है, वरना इसमें लम्स पड़ जाएगा। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, थोड़ा-थोड़ा डालते जाना है और विस्कर की सहायता से इसे मिक्स करते जाना है। तो देखिए थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इस सारी गुठलियाँ मैं अब अच्छे से ख़त्म कर लूँगी, जो थोड़ी बहुत गुठलियाँ इसमें रह गई हैं। तो इसे फेंट करके खूब अच्छे से इसकी गुठलियाँ सारी ख़त्म कर लेनी है। उसके बाद इसमें मैं पानी डालूँगी। तो यहाँ पर एक कटोरी में इतना पानी रह गया है, तो इसे डाल करके मिला लेती हूँ मैं अच्छे से। अब देखिए इसी कटोरी से आधी कटोरी मैं पानी और ले लूँगी। तो यहाँ पर आधी कटोरी मैंने पानी और ले लिया है और इसे भी थोड़ा-थोड़ा डालते हुए अच्छे से फेंट लेना है। बैटर को खूब अच्छे से फेंटना बहुत ज़रूरी है, इससे इसमें एयर क्रिएट होगा और जो हम बूंदी बनाने वाले हैं वो परफेक्ट फूलेगा। कोई बेकिंग सोडा, कोई सोडा की ज़रूरत नहीं है, ये अच्छे से फूलेगा, फूले फूले बनेंगे। और चेक मैं करा देती हूँ, पूरा डेढ़ कटोरी मुझे पानी लग गया है। इस तरीके से चम्मच को उल्टा कर लीजिए और एक लाइन ड्रॉ कर लीजिए। अगर वो आपस में मिलता नहीं है तो यानी बैटर हमारा परफेक्ट है। और उंगली से अगर चेक कराऊं तो
हमारे उंगली पर इस तरीके का हल्का कोटिंग होना चाहिए, तो यानी बैटर हमारा परफेक्ट है। तो इसे साइड में रखते हैं। अब हम जिससे बूंदी बनाने वाले हैं उसकी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक रसगुल्ले का डिब्बा मेरे पास है।
आज इसी से हम बूंदी बनाने वाले हैं। तो एक सेफ्टी पिन को इस तरीके से खोल करके ले लिया है। आप इसकी जगह पर बड़े वाले सुई ले सकते हैं। तो बड़े वाले सुई मेरे पास नहीं था तो मैंने सेफ्टी पिन का यहाँ यूज किया है। और गैस पर इसे गरम करना है अच्छे से। एक बार ये गरम हो जाता है तो फटाफट ये काम हो जाता है, यानी छेदा हमारा फटाफट से हो जाता है। और इस तरीके से मैंने इसमें छेद बना लिए हैं। डब्बा हमारा तैयार हो गया है बूंदी बनाने के लिए। और हाँ दोस्तों, मैं शुरुआत में बताना भूल गई कि बूंदी को अच्छे से फेंटने के बाद पंद्रह या आधे घंटे के लिए रेस्ट के लिए ज़रूर रखना है।
और गैस पर मैंने कढ़ाई अब रख दिया है तेल गरम होने के लिए। तेल यहाँ अच्छे से गरम हो गया है तो एक ड्रॉप मैंने डाल करके देख लिया है। बूंदी जब तेल में आप डालें तो वो तैर करके तुरंत ऊपर आना चाहिए, इतना ही तेज़ हमें तेल चाहिए गरम। अब देखिए गाइस, हमें बैटर को एक से दो मिनट और फेंट लेना है अच्छे से। उसके बाद डब्बे में एक एक कलछुल इस तरीके से डालेंगे और इस तरीके से हाथों से हम थपथपाते जाएँगे। इस तरीके से थपथपाने से हमारी बूंदी जो है परफेक्ट गिरेगा कढ़ाई में यानी तेल में। और ये काम थोड़ा ध्यान से करिएगा, ऊपर यानी डब्बे को कर लीजिएगा और धीरे धीरे थपथपाते रहिए, वो आराम से बूंदी तेल में जाएगा और फ्राई होता रहेगा। और एक बारी में एक से डेढ़ कलछुल ही हमें डब्बे में डालना है और इस तरीके से थपथपाते हुए बूंदी अपना झार लेना है। और देखिए आप सब देख सकते हैं कि कितना अच्छा बूंदी हमारा झर करके तैयार हुआ है। गोल गोल बिल्कुल दाने तैयार हुए हैं, कोई छोटे कोई बड़े बूंदी बन करके तैयार है। और लीजिए एक बैच का बूंदी मेरा फ्राई होकर के तैयार है, यानी जब इसमें बबल ख़त्म हो जाए, पूरी तरीके से क्रिस्पी हो जाए, तब हमें बूंदी को निकाल लेना है। ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है वरना बूंदी का टेस्ट जो है बेकार हो जाएगा। इसलिए ध्यान से बूंदी को झारिएगा और बनाइएगा। और आप सब देख सकते हैं कि कितने गोल गोल बूंदी हमारे निकल रहे हैं। इसी तरीके से आप कलछुल से भी झाड़ सकते हैं, इसको थोड़ा थोड़ा टैप टैप कर सकते हैं। और गोल गोल मोतियों जैसे दानेदार खिला खिला बूंदी हमारा बनकर के तैयार होता जाएगा। बेसन का जो हमने बैटर तैयार किया है, इसी तरीके से डालते हुए डब्बे में हम सारा बूंदी अपना बना करके तैयार कर लेंगे। आप चाहे तो यहाँ फ्राई करने के लिए बूंदियों को घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ तेल का इस्तेमाल किया है। तो आप सबको नज़दीक से बिल्कुल दिखा देती हूँ कितने खिले खिले और फूले फूले बूंदी हमारे बनकर के तैयार हैं। कोई छोटे हैं कोई बड़े हैं, पर एक एक बूंदी अलग अलग है बिल्कुल। तो बूंदी हमारे सभी तैयार हो गए हैं। तो अब यहाँ पर हम चाशनी तैयार कर लेते हैं फटाफट से। देखिए बूंदी मैंने तोड़ करके भी दिखा दिया है, बिल्कुल करारा बना है। तो चलिए अब चाशनी तैयार कर लेते हैं इसके लिए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने आधी कटोरी से भी कम चीनी लिया है, यानी ये 100 से 150 ग्राम के जितना चीनी होगा। अगर आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं, यानी जितना हलवाई लोग डालते हैं, जितना बेसन लेते हैं उतना चीनी इस्तेमाल करते हैं, तो अगर उतना डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं अपने मीठे के लिए। यानी मेरे कहने का मतलब कि एक कटोरी चीनी यहाँ आप ज़रूर इस्तेमाल करिएगा। एक कटोरी चीनी में आपका मिठाई जो है काफ़ी मीठा होगा, इसलिए उससे ज़्यादा मत डालिएगा, क्योंकि हम घर पर बना रहे हैं तो घर पर लोग
कम मीठा खाना पसंद करते हैं तो उसी हिसाब से आप चीनी इस्तेमाल करिएगा, या बराबर डालना चाहते हैं तो जितना बेसन उतना ही चीनी इसमें लगेगा। उसी कटोरी से नाप करके जितना मैंने चीनी लिया था तो उतना ही पानी डाल दिया है।
तीन पिंच के जितना मैंने केसरी फ़ूड कलर डाला है, कलर डालना ऑप्शनल है। अब चलाते हुए चीनी को अच्छे से घोल लेना है।
जब चीनी हाथों पर चिपचिपा लगने लगे, यानी गाढ़ा चिपचिपा लगने लगे, तब समझिए हमारी ये चाशनी बनकर के तैयार है। और फटाफट से बूंदी इसमें डाल देना है और एक मिनट के लिए डाल करके चाशनी के साथ बूंदी को हमें पका लेना है ताकि जो बूंदी है सॉफ्ट हो जाए हमारी।
जब हम बूंदी को चाशनी में डाल देंगे तो गैस का फ्लेम हमें बिल्कुल लो कर देना है।
यहाँ पर मेरे पास मगज के बीज थे, यानी खरबूजे के बीज थे, तो वो भी मैंने एक से डेढ़ चम्मच इसमें डाल दिए हैं। डाल करके अच्छे से मिला लिया है। अच्छे से मिला लेने के बाद कवर करके प्लेट से मैंने आधे घंटे के लिए रख दिया है। जब ये थोड़ा सा टच करने लायक हो जाएगा, यानी हल्का गर्म रहेगा, तो हल्के गर्म में ही लड्डू हम बांध करके अपना तैयार करेंगे। तो देखिए अब ये आधा घंटा हो गया है, तो अब इस वक्त ये हल्का गर्म है और आप सब देख सकते हैं कि लड्डू जो है हमारे बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं। इसने चाशनी को अपने अंदर अच्छे से एब्जॉर्ब किया है।
और बस हाथों को हल्का सा चिकना करेंगे, यानी घी लगा लेंगे या तेल लगा लेंगे हल्का सा, और चिकना करके इस तरीके से गोल गोल अपने साइज के हिसाब से लड्डू हम बना करके तैयार कर लेंगे। अब चाहे तो आप इसके ऊपर से चांदी का वर्क लगा सकते हैं, या पिस्ते के कतरन लगा दीजिए, या फिर काजू के कतरन लगा दीजिए, ताकि देखने में ये अच्छा लगे। और आप चाहे तो इसे रैपर में भी लगा करके रख सकते हैं।
और लीजिए लड्डू हमारा बन करके तैयार है। आप सबको नज़दीक से मैं दिखा देती हूँ और एक लड्डू मैं तोड़ करके भी आप सबको दिखा देती हूँ कि कितना रसीला बिल्कुल बना है। नज़दीक से मैं दिखा देती हूँ। कोई कह सकता है कि इसे खाली मिठाई के डब्बे से हमने झार करके बनाया है।
यहाँ पर एक बात मैं और बता दूँ कि इस लड्डू को आप कवर करके रखिएगा, यानी एयर टाइट कंटेनर में आप फ्रिज में स्टोर करके एक से दो सप्ताह तक आराम से इसे खा सकते हैं। और इसी तरीके से ये बिल्कुल रसीला बना रहेगा, ये मेरी गारंटी है।
तो दोस्तों अब टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है। किसी भी मिठाई के खाली डब्बे से फटाफट से मोती जैसे लड्डू बना करके आप तैयार कर सकते हैं। मैंने बनाया है तो आप सब भी बना सकते हैं। तो इस त्यौहार शुद्ध तरीके से बनाइए, इसे आप शुद्ध घी में भी बना सकते हैं। तो मिलते हैं नए वीडियो नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय महाकाल।